तो बता दें कि अयोध्या में दूसरे दिन आम लोग लगातार दर्शन पूजन कर रहे हैं। इस बीच बड़ी जानकारी आपको बता दें, यूपी सरकार की वीवीआईपी लोगों से अपील, अयोध्या आने से 10 दिन पहले दे जानकारी। तो स्थानीय प्रशासन को जानकारी दी जाए, मंदिर ट्रस्ट को भी दे सकते हैं जानकारी। तो अयोध्या में भारी भीड़ के चलते ये फैसला लिया गया है। तो ऐसे में चुनौती और न बढ़े, इसको लेकर यूपी सरकार ने वीवीआईपी लोगों से अपील की। संवाददाता अविनाश का सीधा रुख कर लेते हैं। अविनाश, यूपी सरकार की वीवीआईपी लोगों से अपील की आने से पहले 10 दिन पहले जानकारी दें।
बिल्कुल, देखिए, क्योंकि भीड़ बढ़ती जा रही है अयोध्या में और देखा जाए तो वीआईपी मूवमेंट भी काफी होने वाला है और कहीं कोई अव्यवस्था ना हो, इस वजह से ये अपील की गई है कि अगर कोई वीआईपी यहाँ पर दर्शन करने के लिए आना चाहता है तो क्योंकि उसके लिए अलग से प्रोटोकॉल की जरूरत होती है। वैसे में सरकार की तरफ से अपील की गई है कि अगर कोई वीआईपी यहाँ पर आता है तो पहले वो ट्रस्ट को सूचित करे और अयोध्या प्रशासन को सूचित करे कि जो व्यवस्थाएं पहले सुनिश्चित की जा सके। और इसे लेकर चूंकि माना जा रहा है कि अगले कुछ दिनों तक अगर बात करें तो 8 से 10 दिनों तक ये व्यवस्था लागू रहेगी। हालांकि अगले महीने से 1 फरवरी से चूंकि जो योगी कैबिनेट है वो आने वाली है, धामी कैबिनेट आने वाली है, राजस्थान की जो कैबिनेट है वो आने वाली है और साथ में अमित शाह का कार्यक्रम है, तो इन व्यवस्थाओं के मद्देनजर ये अपील की गई है।
बिल्कुल, क्योंकि जिस तरह से अविनाश हम देखें पहले दिन हो और आज दूसरे दिन भी जिस तरह से आपने तस्वीर दिखाई है, हालांकि दूसरे दिन जो तस्वीर है वो व्यवस्थित तरीके से आम जन जो है वो रामलला के दर्शन यहाँ पर करते नजर आ रहे हैं। अब वीवीआईपी लोगों से भी अपील इस और कहीं ना कहीं अहम हो जाती है, क्योंकि चुनौती जो है वो लगातार पुलिस प्रशासन की बढ़ते हुए नजर आ रही है।
बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए, क्योंकि जो लोगों की भीड़ है, श्रद्धालुओं की जो तादाद है लगातार बढ़ रही है और जाहिर सी बात है कि प्रशासन के सामने थोड़ी मुश्किल जरूर है। हालांकि आज जो व्यवस्थाएं काफी व्यवस्थित हो गई हैं, लोग लाइन लगाकर अंदर बहुत ही व्यवस्थित तरीके से अंदर जा रहे हैं दर्शन और पूजन के लिए। लेकिन देखा जाए तो आने वाले समय में जब ठंड थोड़ी कम होगी तो भीड़ और ज्यादा बढ़ने वाली है और प्रशासन को पता है कि अगर पहले से व्यवस्थाएं सुनिश्चित नहीं की गई तो दिक्कत हो सकती है। वैसे में चाहे अपील की बात करें या फिर दूसरे माध्यमों की बात करें, हर तरीके से सरकार ये कोशिश कर रही है कि आने वाले श्रद्धालुओं को दिक्कत ना हो, इस लिहाज से सारी तैयारियां पहले से पूरी की जाए।
बिल्कुल, तो बता दें कि अयोध्या में भारी भीड़ के चलते ये बड़ा फैसला यहां पर लिया गया। अविनाश, जो वीवीआईपी लोगों से अपील की गई है, जरा उससे बताइएगा डिटेल में कि क्या अपील यहां पर की गई है, क्या हिदायतें यहां पर, साथ ही साथ जो आम जन दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं उस अपील का आम जन पर भी क्या असर दिखाई पड़ रहा है अविनाश?
देखिए, कल जिस तरीके से थोड़ी अव्यवस्था हुई तो कल भी प्रशासन की तरफ से अपील की गई और आम लोगों पर इसका काफी असर देखने को मिल रहा है। क्योंकि आम लोग, देखिए, क्योंकि देखा जाए तो हर कोई जल्दी से जल्दी रामलला के दर्शन करना चाहता है। तो आम लोग तो अब काफी कह सकते हैं कि वो प्रशासन की गाइडलाइन के तहत ही दर्शन पूजन कर रहे हैं। जहां तक सवाल वीवीआईपी का है तो चूंकि आज जेपी नड्डा का कार्यक्रम था लेकिन वो कैंसिल हो गया और सरकार को पता है कि बड़ी संख्या में वीवीआईपीज और जो दूसरे क्षेत्रों की हस्तियां हैं वो भी आने वाले हैं। तो अगर वो आते हैं तो चूंकि जो पुलिस की व्यवस्था है वो अलग से करनी पड़ेगी, एक अलग प्रोटोकॉल होता है वीवीआईपी के लिए, रूट निर्धारित करना पड़ता है। तो इन तमाम चीजों को लेकर चूंकि वीवीआईपी से अपील की गई है तो माना जा रहा है कि जो भी वीवीआईपी यहाँ पर आएंगे वो सरकार की गाइडलाइन का अक्षरशः पालन करेंगे।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया अविनाश तमाम जानकारी देने के लिए। तो वीवीआईपी मेहमानों से ये अपील योगी सरकार की।